हेलो साथियों, जय हिंद। कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूँ आप बहुत अच्छे होंगे। तो बच्चों, आपके लिए एक न्यूज़ निकल के आ रही है, बहुत ही अच्छी न्यूज़ है आपके लिए, उन बच्चों के लिए जो दिल्ली पुलिस की तैयारी कर रहे हैं, जो बच्चे दिल्ली पुलिस का वेट कर रहे थे कि कब vacancy आएगी दिल्ली पुलिस की और कब हम जो है फॉर्म भरेंगे, कब हम तैयारी पे जुटेंगे। ऐसे बहुत सारे बच्चे हैं जो अभी फ़िलहाल दिल्ली पुलिस के बारे में ही सोच रहे हैं, क्योंकि उनकी जो है दिल्ली पुलिस ही है पहली चॉइस, जो है वह दिल्ली पुलिस के लिए बहुत ही उसकी तरीके से उसका वेट कर रहे हैं कि कब दिल्ली पुलिस जो है आ जाए और कब हम vacancy को हम क्लियर कर दें। तो बच्चों, उसी के लिए अपडेट लेकर आया हूँ, आपको पूरी चीज़ें बताऊंगा। वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताना चाहता हूँ, यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो आपको चैनल पर मिल जाएंगी। चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं। देखिए, दिल्ली पुलिस 2023 कितनी vacancy आनी है आपको पता होगा, आपने खूब देख लिया होगा। तो पैंसठ सौ के लगभग आपकी जो इसमें vacancy आने वाली है, पैंसठ सौ प्लस vacancy है। ये डेफिनेटली पक्का हो गया कि ये vacancy आएंगे ही आएंगी। और ये भी पता है, आपको पता है 2024 में आपके चुनाव है, तो उससे पहले डेफिनेटली ये vacancy की जाएगी, पक्की बात है। बात करते हैं दिल्ली पुलिस में कब तक भरे जाएंगे फॉर्म। अब फॉर्म कब तक भरे जाएंगे ये तो अभी कुछ तय नहीं किया जा सकता, लेकिन बच्चों के बहुत सारे सवाल हैं, बहुत सारे सवाल हैं, अभी आपको क्लियर करता हूं मैं। देखिए यहाँ, देखिए बच्चों का पहला सवाल था, क्या एग्जाम दिल्ली पुलिस कराएगी? ये सवाल बच्चों का बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन है इस सवाल में बच्चों को, और बच्चे ये पूछना चाह रहे हैं कि क्या दिल्ली पुलिस कंडक्ट करा सकती है क्या। देखिए, क्या एग्जाम दिल्ली पुलिस कराएगी? देखिए, दिल्ली पुलिस ने अभी तक, मैं आपको बता दूं, जितनी भी vacancy दिल्ली पुलिस ने खुद कराई है उनका एग्जाम कंडक्ट जो है उन्होंने ग्राउंड में कराया है। जैसे ही पहले फिजिकल कराया है, उसके बाद उन्होंने टेस्ट लिया है, और टेस्ट में आपको एक ही इक्वल तरीके से करते हैं, वो शिफ्ट वाइज नहीं बनाते, ग्राउंड में आपका टेस्ट लेते हैं और ये पहले से ही करते आ रहे हैं। ऐसा कोई भी टेस्ट नहीं हुआ ताकि ऑनलाइन ले सके दिल्ली पुलिस, ठीक है। ssc के थ्रू ऑनलाइन हुआ था, लेकिन अगर दिल्ली पुलिस लेती है तो आपको पता होगा ग्राउंड में ही टेस्ट लिया जाता है और सारा कंबाइंड टेस्ट एकदम ही होता है, एक ही टाइम पे स्टार्ट होता है सभी बच्चों का और एक ही टाइम पे ख़त्म हो जाता है। डायरेक्टली सारे बच्चों का टेस्ट वहाँ पे वो क्लियर करा देते हैं। आपने देखा होगा 2010 में, 2013 में सबका जो है टेस्ट एक साथ हुआ था, लेकिन लीक होने के कारण वो ssc पे चली गई थी vacancy, वरना दिल्ली पुलिस ही कराती थी अपनी vacancy को। तो क्या एग्जाम दिल्ली पुलिस करा पाएगी? तो बिल्कुल करा पाएगी, अगर दिल्ली पुलिस चाहेगी तो ग्राउंड में आपका एग्जाम हो जाएगा। पहले क्लियर, पहला ये कंफ्यूजन बहुत था बच्चों को। दूसरा सवाल बच्चों का, क्या दिल्ली पुलिस का भर्ती बोर्ड तैयार है? देखिए, दिल्ली पुलिस के बारे में बता दूं मैं, दिल्ली पुलिस का कोई भर्ती बोर्ड है ही नहीं। दिल्ली पुलिस का कोई भर्ती बोर्ड नहीं होता, दिल्ली पुलिस अपने हिसाब से ही vacancy कराती है। ऐसा कोई नहीं है कि दिल्ली पुलिस ने अपनी भर्ती बोर्ड को दे दिया या अलग से उनका कोई भर्ती बोर्ड हो, बिल्कुल नहीं है बच्चों। ऐसा नहीं है कि भर्ती बोर्ड है, जैसे उत्तर प्रदेश का भर्ती बोर्ड अलग है, ये ऐसा नहीं है। दिल्ली पुलिस का भर्ती बोर्ड नहीं है। मिनिस्ट्री जो है वो ऐसा नहीं करती, ssc को देते हैं वो जो है अपना ये जो है, या तो ssc को देंगे या खुद ही कंडक्ट कराएंगे। ऐसा कुछ नहीं है कि पहले तैयारी से स्टार्ट हो जाएं कि दिल्ली पुलिस का कोई भर्ती बोर्ड है और वो तैयार है, ठीक है। अभी तक ऐसी कोई इन्फॉर्मेशन है नहीं है। बात करते हैं तीसरे क्वेश्चन की, क्या वापस ssc को कराई जाएगी भर्ती या ssc पर जाएगी? बिल्कुल बिल्कुल हंड्रेड परसेंट मैं बताना चाहता हूं आपको, यदि दिल्ली पुलिस ने थोड़ा भी अपना ये सोच लिया कि किस तरीके से हम मैनेज करेंगे, और मैनेज करने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आती है क्योंकि जब फिजिकल होते हैं उसमें भी आपकी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आती है, जब आपका रिटन टेस्ट होता है उसमें भी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आती है। तो ये कंफर्म है, ये कंफर्म है कि हंड्रेड परसेंट ये ssc को ही जाएगी vacancy, ssc ही कराएगी इसको। अभी फ़िलहाल आपको पता होगा ssc ने जो है वापस दे दिया था। ssc ने क्यों वापस दे दिया था मैं आपको ये भी बताऊंगा, क्या कारण रहे थे कि ssc ने इनकी vacancy जो दिल्ली पुलिस की वापस दे दी थी। तो ssc ने इसे वापस दे दिया इनको, तो अब जो है ssc पे वापस जाएंगे तो ssc के पास अभी कैलेंडर अपने पता, आपको पता होगा 2023 का कैलेंडर जारी कर दिया गया है। 2023 में कोई vacancy उनके हिसाब से नहीं आने वाली है, ssc की बात कर रहा हूं मैं। अगर संशोधन होता है तो उसमें मैं कुछ कह नहीं सकता, लेकिन अभी फिलहाल 2023 में कोई vacancy उनके हिसाब से नहीं आने वाली है अगर ssc को जाता है। और अगर बात करते हैं 2023 में, यानी लगभग डेढ़ साल इनके पास है अभी, अगर ssc इस भर्ती को वापस लेती है तो डेढ़ साल के समथिंग जो है इस भर्ती को कराया जाएगा। डेढ़ साल इसमें जो है लगने वाली है ssc की तरफ से, क्योंकि ssc के बहुत सारे एग्जाम होते हैं, ssc का बहुत सारा काम होता है, ssc जो है ज्वाइन लेटर इतनी जल्दी नहीं दे सकती। बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की, ssc ने वापस दिल्ली पुलिस को क्यों दिया? देखिए ssc ने दिल्ली पुलिस को क्यों दिया था एग्जाम कि हम नहीं करा पाएंगे, दिल्ली पुलिस कराएगी, इसमें क्या कारण है? देखिए एक मीटिंग हुई थी, उसमें ये बताया गया था कि दिल्ली पुलिस की vacancy जो है 31 दिसंबर 2023 तक हमको कंप्लीट चाहिए, जो कि आपको पता होगा मार्च 2 मार्च को आपके फॉर्म आने थे और उसके बाद 2 मार्च के बाद 31 दिसंबर तक ये जो भर्ती क्लियर होनी चाहिए, ये बात थी। अब 31 दिसंबर तक ssc भर्ती क्लियर नहीं करा पाएगी क्योंकि ssc को और भी बहुत सारे काम होते हैं, और भी बहुत सारे एग्जाम होते हैं, और भी बहुत सारे एग्जाम कंडक्ट कराने होते हैं, उनकी मेरिट लगानी होती है, उनका बहुत बड़ा एक बहुत बड़े स्तर पे कार्य करना होता है। तो ssc ने उसे वापस दे दिया था कि हम 31 दिसंबर 2023 तक ज्वाइन लेटर नहीं दे सकते, भर्ती क्लियर नहीं कर सकते, क्योंकि उनके पास थोड़ा टाइम होता है और टाइम के हिसाब से वो चलते हैं, क्योंकि वो पहले ही मैनेज करके चलते हैं कि किस भर्ती को हम कितना टाइम देंगे, कि कब तक उसका पेपर करा पाएंगे और कब तक नहीं करा पाएंगे, ये सारी चीज़ मेंशन होती है। तो यही कारण रहा था कि ssc ने जो है vacancy दिल्ली पुलिस को वापस दे दी थी, क्योंकि 31 दिसंबर 2023 तक भर्ती वो करा नहीं सकते थे। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की, क्या अभी भी ssc के द्वारा फॉर्म निकाले जा सकते हैं? देखिए 2 मार्च के आपकी जो है एग्जाम, जो आपका फॉर्म डेट है वो ssc ने ऑलरेडी पहले भी दे रखी थी, और इसमें जो कहा है कि अभी ssc, हाँ ये बात मान सकता हूँ मैं, ssc चाहे तो इसको 2 तारीख में फॉर्म निकाल सकती है अगर ssc चाहे और मैनेज करे, लेकिन ये बहुत बड़े स्तर की बात हो जाएगी बच्चों, बहुत बड़े स्तर की, क्योंकि इस तरीके से अगर उन्होंने मैनेज कर रखा है 2 मार्च को इसके फॉर्म आने के बाद जो बीच में एग्जाम कंडक्ट कराने हैं तो वो पूरा साल जो है बुक हो जाता है ssc का। आपने देखा होगा हर कोई पेपर अलग अलग तरीके से करता है, अब उन पेपरों को तो हटा नहीं सकती ssc. तो अगर फॉर्म 2 मार्च को आ जाते हैं, चलो फॉर्म भी भरा लिए, लेकिन बच्चों उसका टेस्ट करने में, उसको सेलेक्ट करने में लगभग डेढ़ साल का वक्त लगेगा, तभी आपका दिल्ली पुलिस का एग्ज़ाम हो पाएगा। हाँ, मानता हूँ कि आपका vacancy जो है निकाल सकती हैं, ये फॉर्म आपके फिल करा सकती हैं, लेकिन उसमें बहुत लंबा टाइम लग जाएगा, ये पक्की बात है बच्चों, बहुत लंबी खींचने वाली है भर्ती। अगर इस तरीके से बात आई, अगर दिल्ली पुलिस ने वापस इसको दी तो बहुत लंबी खींचने वाली है बच्चों भर्ती। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की, क्या दिल्ली पुलिस 31 दिसंबर 2023 तक करा पाएगी भर्ती? बिल्कुल ये बात सही है कि 31 दिसंबर 2023 तक इस साल दिल्ली पुलिस की भर्ती पैंसठ सौ के लगभग क्लियर होनी है, ये बिल्कुल कहा है और मीटिंग में भी ये कंप्लीट हो चुका है कि ये भर्ती इकतीस दिसंबर 2023 तक कराई जाएगी। तो अब दिल्ली पुलिस के पास एक ही चांस है कि वो दिल्ली पुलिस खुद इस vacancy को कराए और तभी वो 31 दिसंबर 2023 तक जो है क्लियर हो सकती है, क्योंकि ssc ने अपने सारे कैलेंडर जारी कर दिए हैं, ssc इस चीज़ को रोक के नहीं कर सकती, उसमें बहुत बड़ा फेर बदलाव नहीं कर सकती। तो इस तरीके से दिल्ली पुलिस ही आपका एग्जाम कराएगी अगर 31 दिसंबर 2023 तक बच्चों भर्ती करानी है तो। आपको पता होगा 2024 में चुनाव है और ये भर्ती तो इन्हें वापस करानी ही होगी, ये डेफिनेटली है। अब इसमें क्या होने वाला है क्या नहीं होने वाला, अभी देखिए पूरी चीज़ें पता नहीं चली है। जैसे ही मीटिंग चल रही थी उससे जो भी अपडेट आई मैंने आपको बताई है कि इस तरीके से जो भी आपका कार्य चलेगा। अब ये कितना टाइम लगेगा इसमें कितना नहीं, ये तो कह नहीं सकते बच्चों। हो सकता है आपका अप्रैल में, मई में, जून में, जुलाई में आपके फॉर्म आ जाएं दिल्ली पुलिस की तरफ से और उसे जल्दी कंडक्ट कराया जाए, क्योंकि दिल्ली पुलिस क्या करती है, दिल्ली पुलिस जैसे ही फॉर्म निकालेगी एक महीने फॉर्म भरने के बाद उसके बाद तुरंत फिजिकल के लिए बुला लेगी, या एक महीना बाद फिजिकल कराने के बाद पचास हज़ार या साठ हज़ार या एक लाख बच्चे अगर ग्राउंड में बैठाएगी, वो एडजस्ट करने के बाद दिसंबर तक ज्वाइनिंग तब भी नहीं दे सकती बच्चों अगर इस तरीके से फॉर्म निकाले, क्योंकि उसमें डॉक्टरी भी होती है, बहुत सारा कार्य होता है, ऐसा नहीं है एकदम हो जाए। तो ये भर्ती जो है आपकी, ये बात है कि फॉर्म आपके आ जाएंगे कैब डेफिनेटली, क्योंकि अभी जो है इसी के बारे में मीटिंग चल रही है कि दिल्ली पुलिस कांस्टेबल की vacancy जो है निकालनी है। और आपको पता होगा दिल्ली पुलिस में, में जो है दिल्ली में जो है पुलिस वालों का अभाव भी है, अभी जो है नए थाने भी बने हैं दो तीन, उसमें भी आपको पुलिस चाहिए, तो थोड़ा स्टाफ जो है स्टाफ की कमी है, तो इसलिए इन्हें भर्ती करानी पड़ेगी। तो thank you for watching this video. Video पसंद आई तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूले दोस्तों। धन्यवाद।